दोस्तों, अगर आप लोगों को अपने लिए एक ऐसा मॉनिटर चाहिए जिसमें आप हाई क्वालिटी में लाइव स्ट्रीमिंग कर पाएं, अच्छी से अच्छी Video Editing कर पाएं और गेमिंग भी कर पाए हर एक तरीके की, तो एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं इंडिया में आने वाले सबसे बेहतरीन पांच मॉनिटर जिनका प्राइस लगभग होने वाला है तेरह, साढ़े तेरह से पंद्रह या सोलह हजार रुपए तक। ये जो मॉनिटर होने वाले हैं ना दोस्तों, ये जितने भी मॉनिटर्स आते हैं इस प्राइस रेंज में उन सबसे बेटर है हमारे रिसर्च के अकॉर्डिंग और हर एक चीज के अकॉर्डिंग, तभी हम लोगों ने यहाँ पर कंसिडर करें। अब भाई मॉनिटर में बेसिकली तीन पैनल आते हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूं। एक आता है आईपीएस पैनल, एक आता है टीएन पैनल और एक आता है वीए पैनल। जो बेसिकली आईपीएस पैनल होता है, ये पैनल बेसिकली इसकी डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। इसमें बेसिकली जो कलर्स होते हैं ना वो बहुत अच्छे से दिखता है। बेसिकली आईपीएस पैनल जो है Video Editing के लिए बहुत अच्छे रहते हैं और इसमें आईपीएस पैनल होने की वजह से इनमें जो रिफ्रेश रेट है वो ज्यादा नहीं मिलता, नॉर्मल 60 हर्ट्ज के आसपास मिलता है। दूसरा होता है टीएन पैनल। अब टीएन पैनल में बेसिकली कलर एक्यूरेसी उतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन इनमें आपको रिफ्रेश रेट ठीक ठाक मिल जाता है। और थर्ड नंबर पे आता है भाई वीए पैनल। अब वीए पैनल में आपको जो कलर्स होते हैं वो भी ठीक ठाक अच्छे मिल जाते हैं एंड जो रिफ्रेश रेट है वो भी अच्छा मिल जाता है। कोई सा भी लेना हो वे सभी मॉनिटर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले hello guys, this is Prashant Chaudhary, welcome to the product Bazar. और नए हो अपने चैनल पे तो अभी से अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि आप लोगों के लिए ऐसी ऐसी वीडियोस हम लेके आते रहते हैं। तो हमारी लिस्ट में जो भाई फिफ्थ नंबर पर प्रोडक्ट आता है, ये आता है BenQ का 24 इंच आईपीएस मॉनिटर। अब ये मॉनिटर अगर आप लोगों को गेमिंग करनी है, अगर आप एक गेमर हो या वीडियो एडिटर हो, तो आप इस वाले मॉनिटर को कंसिडर मत कीजिएगा। अगर आपका ऑफिस वर्क है या आपका कुछ वैसा, अगर आप स्टूडेंट हो या आपको कुछ कोडिंग वगैरह करनी है, ब्राउजिंग करनी है, तो ये मॉनिटर आप लोगों के लिए बहुत अच्छी चॉइस होने वाला है। इस मॉनिटर में दोस्तों एक बहुत खास चीज है, वो है eye care technology. Basically BenQ के मॉनिटर्स में आती है और बहुत अच्छी भी रहती है, क्योंकि जैसे कि मैं कंटेंट क्रिएटर हूं और मुझे एडिटिंग भी करनी पड़ती है, सारी चीजें देखनी पड़ती है, तो ऐसे में आंखों पे भाई बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो आपको पहले ही ऐसा मॉनिटर कंसिडर करना है जो आपकी आंखों के लिए सही रहे, आपकी आंखों को ज्यादा नुकसान उसमें ना हो। और जोर देके ये बात इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जरूरी है, मान लेना मेरी बात। बाकी इस मॉनिटर में भाई आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, 1080p की जो है आपको इसमें डिस्प्ले मिल जाती है, काफी अच्छी डिस्प्ले है। नॉर्मली आप सारे काम इस जो है मॉनिटर में कर सकते हो। इस मॉनिटर में दोस्तों एंटी फ्लिकर टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है, जो कि बहुत काम की टेक्नोलॉजी होती है एंड बहुत अच्छी भी होती है। कनेक्टिविटी की बात करें तो दो एचडीएमआई पोर्ट, एक VGA port and 3.5 mm audio jack भी आपको इस मॉनिटर में मिल जाएगा। ये मॉनिटर दोस्तों बेसिकली तीन साल की वारंटी के साथ में आपको मिलता है। अब प्राइस की भी बात कर लेते हैं, लगभग साढ़े तेरह से चौदह हजार के बीच में मॉनिटर आता है। और अब बात करें इसके प्रोज और कॉन्स की, तो प्रोज में भाई सबसे पहली चीज तो ये कि ये वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट होने वाला है। मतलब अगर आपको गेमिंग छोड़ के कुछ भी करना है ना, तो इस मॉनिटर को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। इवन अगर आपको काफी लंबे टाइम तक जो है डेस्कटॉप पे, पीसी पे बैठना पड़ता है, तो ये मॉनिटर आपके लिए बहुत बढ़िया होने वाला है। वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है एंड आई केयर टेक्नोलॉजी भी इसमें है। तो प्रोज तो रहे इस प्रोडक्ट के ये। अब बात करते हैं कॉन्स के बारे में। तो कॉन्स में भाई वैसे ज्यादा कुछ है नहीं, बस एक ही चीज है कि इसमें जो ऑडियो जैक मिलता है उससे सिर्फ आप स्पीकर कनेक्ट कर सकते हो, उसमें आप जो है माइक्रोफोन यूज नहीं कर सकते।
और ज्यादा जरूरत भी नहीं पड़ती है वैसे। हाँ, एक और चीज है कि जो इसमें आपको स्पीकर मिलता है वो काफी लो साउंड आउटपुट है, सिर्फ एक वोट का साउंड आउटपुट है, बट इसको भी हम कोन में जो है कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि बहुत से Monitors, ज्यादातर Monitors ऐसे रहते हैं जिनमें स्पीकर ही नहीं होते हैं, बिना स्पीकर के आपको मिलता है। तो ऐसे में ये ऑप्शन बहुत अच्छा हो सकता है आप लोगों के लिए। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट में आने वाले फोर्थ नंबर के प्रोडक्ट की तरफ और इसका नाम है भाई Viewsonic VX2458। ये बहुत प्यारा प्रोडक्ट है और ये उन लोगों के लिए जो गेमर हो, गेमर मतलब एंग्री बर्ड वाले गेमर नहीं, जो अच्छे गेमर हो, GTA 5 या ऐसे हाई जो एंड गेम्स हैं वो चलाने हो, तो ये जो है मॉनिटर आपके लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है क्योंकि इसमें आपको 1080p की फुल एचडी डिस्प्ले तो मिलती है, लेकिन इसमें जो आपको रिफ्रेश रेट मिलता है भाई वो मिलता है 144 हर्ट्ज का। तो गेमिंग के लिए बहुत प्यारा ये आपका मॉनिटर होने वाला है। इस मॉनिटर में एक और खास बात है कि इसमें भी आपको आई केयर टेक्नोलॉजी मिल जाएगी, मतलब आपकी आंखों के लिए ये मॉनिटर भी काफी सही रहने वाला है एज कंपेयर टू वो मॉनिटर जिनमें आई केयर टेक्नोलॉजी नहीं होती है। इस मॉनिटर में आपको वीए पैनल मिलता है, तो वीए पैनल मिलने की वजह से रिफ्रेश रेट तो हाई मिल गया, कलर्स भी आपको ठीक ठाक मिल जाएंगे, एंटी फ्लिकर डिस्प्ले भी आपको इस मॉनिटर में मिल जाएगी एंड आई केयर टेक्नोलॉजी भी इस मॉनिटर में आपको मिल जाएगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया वीए पैनल मिलता है तो इसकी वजह से आपको कलर एक्यूरेसी भी अच्छी मिल जाएगी। तो मतलब आप गेमिंग तो कर ही सकते हो, गेमिंग के लिए तो बेस्ट है ही ये मॉनिटर। इसके अलावा ऑफिस वर्क करना हो, स्ट्रीमिंग वगैरह करनी हो या ब्राउजिंग करनी हो तो भी बहुत अच्छा ऑप्शन ये आप लोगों के लिए होने वाला है। कनेक्टिविटी की बात करें तो भाई इसमें आपको एक HDMI पोर्ट मिलता है, एक VGA पोर्ट मिलता है और खास बात यह है कि इसमें आपको 3 वोट के 2 स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, मतलब टोटल 6 वोट का साउंड आउटपुट मिल जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी बात है इस रेंज के मॉनिटर में और 3 साल की वारंटी के साथ में आपको ये मॉनिटर मिलता है। प्राइस 14,000, 14,500, 15,000 इसके बीच में फ्लक्चुएट करता रहता है, बट बहुत तगड़ा मॉनिटर होने वाला है, खास करके गेमर हो तो बहुत ही एक्सट्रीम रहने वाला है। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट में आने वाले तीसरे नंबर के प्रोडक्ट की तरफ। तो इसका नाम है भाई Acer Ultra Slim 24 inches monitor. इस मॉनिटर में भाई आपको आईपीएस पैनल मिलता है, मतलब कलर एक्यूरेसी बहुत अच्छी होने वाली है और बहुत प्यारा मॉनिटर भी है ये। इसके रिव्यूज फीडबैक भी बहुत अच्छी है एंड लुक वाइज भी आपको काफी पसंद आने वाला है। इस मॉनिटर में बेसिकली आपको फुल एचडी आईपीएस पैनल मिलता है 1080p रेजोल्यूशन में और 75 हर्ट्ज का आपको इसमें रिफ्रेश रेट मिल जाता है। अगर आपको लॉन्ग सेशंस करने हो तो भी ये मॉनिटर आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है क्योंकि इसमें भी आपको आई केयर टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। इस मॉनिटर में भी भाई आपको 4 वोल्ट का साउंड आउटपुट मिल जाएगा और कनेक्टिविटी की बात करें तो एक HDMI पोर्ट और एक VGA पोर्ट मिल जाएगा। वही सेम 3 साल की वारंटी के साथ में ये प्रोडक्ट आता है और बहुत बढ़िया ऑप्शन होने वाला है आप लोगों के लिए अंडर रुपीज 15,000। इस प्रोडक्ट में एक खास बात है जिसको हम प्रोज में कंसिडर कर सकते हैं, वो ये है कि ये प्रोडक्ट AMD FreeSync के साथ में आता है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं कॉन्स की। तो कौन सी है कि इसमें सिर्फ एक ही HDMI पोर्ट अपने को मिलता है, अगर दो मिलते तो और ज्यादा बेटर होता। ये प्रोडक्ट भी 3 साल की वारंटी के साथ में आता है और इसका लिंक भी हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट में टॉप सेकंड नंबर पर आने वाले प्रोडक्ट की तरफ, दोस्तों ये डेल का 24 इंचेस आईपीएस मॉनिटर, ये भी बहुत प्यारा प्रोडक्ट है। इसकी डिस्प्ले क्वालिटी आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है। इसके जो विजुअल्स हैं वो बहुत ही प्यारे हैं। 1080p की फुल एचडी डिस्प्ले के साथ में आपको ये मॉनिटर मिलता है विद 75 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। मतलब फोटो एडिटिंग से लेके वीडियो एडिटिंग तक आप कुछ भी इस मॉनिटर में काफी इजीली कर सकते हो एंड काफी अच्छी परफॉर्मेंस ये देगा, क्योंकि जो कलर जो आपको इस मॉनिटर में मिलने वाले हैं वो बहुत ही बेहतरीन मिलने वाले हैं। 75 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इस मॉनिटर में मिल जाता है और, और खास बात यह है कि इसमें आपको AMD FreeSync टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है इस प्राइस रेंज के अंदर, जो कि काफी बेहतरीन इंटेंस परफॉर्मेंस आप लोगों को देती है। कनेक्टिविटी की बात करें तो इस वाले मॉनिटर में भी आपको भाई डुअल HDMI पोर्ट मिल जाएंगे एंड एक हेडफोन जैक मिल जाएगा। तीन साल की वारंटी के साथ में ये वाला मॉनिटर आता है भाई। और प्रोज कॉन्स की बात कर लेते हैं तो प्रोज तो यही है कि भाई AMD FreeSync भी मिल गया, काफी इंटेंस परफॉर्मेंस आपको मिल गई। और अगर बात करें कॉन्स की तो भाई हमें दो कॉन्स इस मॉनिटर में मिले हैं। पहला कॉन तो ये मिला है कि इसमें वीजीए पोर्ट नहीं है और दूसरा ये है कि इसमें इनबिल्ट स्पीकर नहीं है। बट इतना बेहतरीन आपको मॉनिटर अगर इन्होंने दिया है तो स्पीकर ना होना भी जस्टिफाइड है। आप जो है बाहर से स्पीकर परचेज कर सकते हो या एग्जिस्टिंग स्पीकर्स में लगा सकते हो। बहुत अच्छी चॉइस होने वाला है दोस्तों ये वाला मॉनिटर और इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं हमारी इस लिस्ट के विनर प्रोडक्ट की तरफ, उस प्रोडक्ट की तरफ जो मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है और आप लोगों का भी फेवरेट प्रोडक्ट हो सकता है, मुझे नहीं पता है अब तक। इस प्रोडक्ट का नाम है भाई LG Ultragear 24 inch monitor। भाई LG के मॉनिटर्स बहुत प्यारे आते हैं और अगर बात करें अल्ट्रा वाइड मॉनिटर्स की तो LG के मॉनिटर्स best Monitors होते हैं अल्ट्रा वाइड सेगमेंट में। और जैसे कि नाम ही अल्ट्रा गियर है तो हमें पता चल रहा है कि इसमें अपने को एक्सट्रीम चीजें मिलने वाली है। इस मॉनिटर में दोस्तों अपने को मिलती है 24 इंचेस की फुल एचडी आईपीएस डिस्प्ले। तो आईपीएस पैनल होने की वजह से जो कलर्स है ना वो बहुत ही शानदार आपको इस मॉनिटर में मिलेंगे। लेकिन आईपीएस डिस्प्ले होने के साथ साथ में आपको इस मॉनिटर में मिलता है 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। मतलब किसी भी तरीके की गेमिंग हो, Video Editing हो, फोटो एडिटिंग हो, जो थ्री डिजाइनिंग हो, ग्राफिक डिजाइनिंग हो, प्रोग्रामिंग हो, सर्फिंग हो, कंटेंट वॉचिंग हो, best monitor ये आप लोगों के लिए रहने वाला है। और रिस्पॉन्स टाइम भी मैं आप लोगों को बता देता हूं, सिर्फ एक मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम आपको मिलता है इस मॉनिटर में। मतलब बेस्ट चॉइस हो सकती है दोस्तों आप लोगों के लिए, अगर आप एक वीडियो एडिटर हो एक्सट्रीम वाले 4K में आपको वीडियो एडिटिंग करनी है या भले ही आपको गेमिंग करनी है, तो बहुत बढ़िया चॉइस ये आप लोगों के लिए रहने वाला है। इस मॉनिटर में आपको दो HDMI पोर्ट मिल जाएंगे और एक VGA पोर्ट मिल जाता है। इस मॉनिटर में भी भाई आपको तीन साल की वारंटी मिलती है। मतलब आपको प्रोफेशनल Video Editing करनी हो या इंटेंस गेमिंग करनी हो, ये मॉनिटर सबसे बेस्ट चॉइस रहने वाला है आप लोगों के लिए इस प्राइस रेंज के अंदर। इस मॉनिटर को दोस्तों आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, लेकिन उससे पहले इसके भी प्रोज एंड कॉन्स की बात कर लेते हैं। तो प्रोज तो भाई बहुत सारे हैं, वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है एंड सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट है इस रेंज में। कॉन्स की बात करें तो वही कि इसमें भी आपको इनबिल्ट स्पीकर्स नहीं मिलते हैं, तो ये बेसिकली एक काफी बढ़िया चॉइस हो सकती है क्योंकि आईपीएस मॉनिटर तो है ही, मतलब कलर एक्यूरेसी तो आपको बहुत बढ़िया मिलेगी, साथ साथ में रिफ्रेश रेट भी ज्यादा मिलता है एंड रिस्पॉन्स टाइम भी कम मिलता है। इस मॉनिटर को या जितने भी मॉनिटर्स इस वीडियो में हमने कंसिडर करे हैं उन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से जाके चेकआउट या इनको परचेज कर सकते हैं। और ये बेसिकली top 5 best monitor है भाई इंडिया के अंदर फिलहाल के टाइम में।
जो आप लोग कंसिडर कर सकते हो हर एक चीज के लिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो ना, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, पसंद ना आई हो तो बेझिझक होकर डिसलाइक कर दो। लेकिन अगर काम अच्छा लगा हो तो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग कुछ भी खरीदो उस प्रोडक्ट के बारे में पूरी जानकारी हम लोग अपने चैनल पर लेके आते रहते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों इस तरीके की वीडियो में। Prashant Chaudhary साइनिंग ऑफ।